अगली पीढ़ी में कांग्रेस का नेतृत्व करेगी। लेकिन पार्टी हमारे लिए क्या करती है? राहुल गांधी के नाम पर यात्रा निकलती है।
The views expressed in this blog are hosted on my own website, are strictly personal and do not reflect the views of any organization.
नमस्कार दोस्तों, आज की बात में आपका स्वागत है। ये वो प्रोग्राम है जहां हम आपके साथ बेबाकी से बात करते हैं, स्ट्रेट बैट से बात करते हैं। आज बात करेंगे कांग्रेस के नेता milind deora की, न केवल milind deora की लेकिन Team Rahul gandhi की। और मैं एक वजह आपको बताता हूं। कल रात एक दोस्त ने मुझे एक पिक्चर भेजा। उस पिक्चर में पांच नेता मुस्कुरा रहे थे। कौन थे ये नेता? milind deora, ज्योतिरादित्य सिंधिया, सचिन पायलट, आरपीएन सिंह और जितिन प्रसाद। पांच नेता। और ये फोटोग्राफ 10 साल पहले का था, जब ये पांचों नेता यूपीए की सरकार में, मनमोहन सिंह की सरकार में मंत्री थे, युवा मंत्री थे। कहा जाता था ये Team Rahul है जो जनरेशन नेक्स्ट, अगली पीढ़ी में कांग्रेस का नेतृत्व करेगी। अब देखिए क्या हुआ है, जितिन प्रसाद छोड़ गए और योगी आदित्यनाथ की सरकार में मंत्री बन गए हैं। आरपीएन सिंह भी छोड़ गए, ज्योतिरादित्य सिंधिया छोड़ गए, केंद्र में मंत्री हैं, और अब milind deora छोड़ गए हैं और वो एकनाथ शिंदे की शिवसेना में शामिल हो रहे हैं। रह गए केवल सचिन पायलट, जिन्होंने तीन साल पहले अशोक गहलोत के खिलाफ और कांग्रेस सरकार के खिलाफ वहां एक तरह से बगावत की थी। केवल वो ही रह गए हैं अभी कांग्रेस में। अब milind deora की बात कहें तो देखिए, जब से वो 2014 का चुनाव दक्षिण मुंबई से हारे थे, तब तक मिलिंद, तब से मिलिंद बहुत अस्वस्थ है। वो चाहते थे कि कांग्रेस आला कमान उनको कहीं ना कहीं अकोमोडेट करे। उनको लगता है कि तीन बार मौके थे कांग्रेस को उनको राज्यसभा भेजने के लिए, लेकिन तीनों बार किसी और को भेजा गया। खासकर कि जबकि 2022 में मौका मिला तो कांग्रेस ने इमरान प्रतापगढ़ी, जो उत्तर प्रदेश के लीडर है, उनको महाराष्ट्र से राज्यसभा से भेजा। इसके पहले पत्रकार कुमार केतकर को एक बार भेजा और एक बार चिदम्बरम जी को भेजा था। milind deora का नंबर नहीं लगा। अब जबकि ठाकरे की सेना और कांग्रेस के बीच समझौता हो रहा है, तो milind deora की दक्षिण मुंबई की सीट शायद शिवसेना को चली जाए। तो milind deora बड़े अस्वस्थ थे कि मैं गांधी परिवार के इतने करीबी माना जाता हूं, लेकिन फिर भी मेरा, मुझे एक तरह से नजरअंदाज किया जा रहा है। और आज की तारीख में सब नेता चाहते हैं कि वो आगे बढ़े, तो उनको लगा कि उनके दरवाजे बंद हो रहे हैं। लेकिन सवाल केवल milind deora का नहीं है। सवाल जो आज की बात में मैं आपको बताऊंगा वो यह है कि क्या वजह है कि जो लोग rahul gandhi के करीबी माने जाते हैं वही लोग क्यों पार्टी छोड़कर अब भाजपा या किसी अन्य दल में चले जा रहे हैं। क्या हुआ है? इसके पांच कारण हैं। नंबर वन, आप जानिए कि ये पांचों नेता जो हैं एक तरह से परिवारवाद के नेता हैं। ये किसी राजनीतिक परिवार से आते हैं जिनसे, जिनकी वजह से उनको बड़ी कम उम्र में तुरंत मंत्री बनाया जाता है, उनको वो एडवांटेज मिलता है। एक आम जो कार्यकर्ता हो, होता कांग्रेस में, उनको सालों तक लगते मंत्री बनने के लिए। ये जो पांच हमारे नेता हैं, ये बड़े कम उम्र में मंत्री बनते हैं क्योंकि वो rahul gandhi के करीबी माने जाते हैं। लेकिन यही प्रॉब्लम आती है क्योंकि एक बार आप, आप सत्ता में आते हैं तो आपको लगता है एक तरह से आपका हक बनता है अब कि आप मंत्री रहें या आपको कोई, कोई बड़ा पद मिले। अब ये प्रॉब्लम इनके लिए ये हुई, जब आप सरकार में थे तो ठीक था, लेकिन अब कांग्रेस विपक्ष की पार्टी है और विपक्ष में आपको इतनी आसानी से कोई पद नहीं मिल सकता, आपको संघर्ष करना पड़ेगा। क्या परिवारवाद के नेता संघर्ष के लिए पूरी तरह से तैयार हैं? ये एक बड़ा सवाल है। क्या इनमें से कोई नेता जो, जिसे कुछ लोग बाबा लोग नेता कहते हैं, क्या आप कह सकते हैं मास लीडर है? कुछ हद तक सचिन पायलट ने तो दर्शाया राजस्थान में कि उनकी एक लोकप्रियता है, ज्योतिरादित्य ने ग्वालियर रीजन में, लेकिन बाकी नेता अपनी भी सीट सच बताएं तो जीत नहीं सकते। नंबर दो, rahul gandhi पिछले कुछ सालों से लग रहा है एक अलग राह पर चल रहे हैं। उनका कहना है मैं आरएसएस बीजेपी के साथ विचारधारा की लड़ाई लड़ रहा हूं। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि कांग्रेस जो है वो विचारधारा की पार्टी नहीं रही, वो सत्ता की पार्टी है। वो सत्ता मिलवाना चाहती है किसी भी हाल में। और एक ऐसे माहौल में जब आपको सत्ता नहीं मिल रही है, जब आप वोट नहीं ला पा रहे हैं, तो ये आपकी एक तरह से कमजोरी बन जाती है। तीसरा कारण, rahul gandhi ने पिछले कुछ सालों में एक अपनी एक नई कोटरी बनाई है। जब ये पांच नेता उनके साथ थे तो लोग कहते थे ये rahul gandhi के दोस्त हैं, ये बाबा लोग हैं, ये सब एक दूसरे को मिलते हैं पार्टियों में, एक सोशल सेट है इनका।
लेकिन अब क्या हुआ है कि राहुल गांधी के इर्द गिर्द जो लोग हैं वो एक तरह से वामपंथी आ, सोच के आ रहे हैं, जो एक तरह से एंटी आरएसएस, एंटी कॉरपोरेट, एक नया एक आ, एक नया आप कहेंगे एक गुट बन गया है राहुल गांधी के करीबियों में, और इन पांच नेता उसमें फिट नहीं हो रहे थे। ये तो बड़े कॉरपोरेट के नजदीक थे, लेकिन राहुल गांधी उसी कॉरपोरेट्स को टारगेट कर रहे हैं। राहुल गांधी एक तरह से कांग्रेस को धीरे धीरे एक वामपंथी आइडियोलॉजी की पार्टी बना रहे हैं, लेफ्ट लिबरल कहिए या लेफ्ट पार्टी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। चौथा कारण, और इसमें नेतृत्व पर सवाल आता है, क्योंकि राहुल गांधी ने इन्हीं नेताओं को कई वादे किए थे। जैसे सचिन पायलट को कहा था कि जरूर एक ना एक दिन आप मुख्यमंत्री बनेंगे राजस्थान के। ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी कई वादे किए गए थे जब मध्य प्रदेश के चुनाव हुए, लेकिन वादों पर राहुल गांधी कायम नहीं रह पाए। सचिन पायलट मुख्यमंत्री नहीं बने, कमलनाथ और दिग्विजय सिंह ने मध्य प्रदेश में अपनी पकड़ बना ली। यानी जो सीनियर लीडर्स थे, जो पुराने कांग्रेस के लीडर्स थे, वो इन यंगर लीडर्स को जगह नहीं दे रहे थे। और कहीं ना कहीं इन नेताओं को लगा कि अगर ऐसी ही स्थिति रही तो इन वाद राहुल गांधी अगर हम हम हमें वादे करते हैं और वो वादे नहीं निभाते हैं तो हमारा क्या होगा। तो कहीं ना कहीं नेतृत्व पर सवाल उठता है। और पांचवा कारण बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए, दोहरे मापदंड पॉलिटिक्स में नहीं चलते। राहुल गांधी जब अमेठी, जब पार्टी आला कमान को लगता है कि शायद अमेठी हार जाएंगे, उनको वायनाड से लड़ाया जाता है। जब राहुल गांधी जी तय करते हैं कि वो अध्यक्ष नहीं रहेंगे, तो फिर भी उनको एक तरह से पार्टी का डी फैक्टो नेता माना जाता है। राहुल गांधी के नाम पर यात्रा निकलती है। यानी राहुल गांधी भले ही चुनाव हारे हो 2014 और 2019 के आम चुनाव, फिर भी वो पार्टी के चेहरे हैं। लेकिन बाकी जो नेता हैं, एक बार वो चुनाव हार जाते हैं तो उनके लिए उसी तरह की जगह पार्टी में नहीं रहती। और यही मुझे लगता है इन नेताओं का सबसे ज्यादा एक मलाल है कि राहुल गांधी के लिए आप कुछ भी करते हैं, लेकिन पार्टी हमारे लिए क्या करती है। देखिए, आप उनको महत्वाकांक्षी नेता कह सकते हैं, एम्बिशियस नेता कह सकते हैं, लेकिन हर पार्टी में इस तरह के नेता होते हैं जो चाहते हैं कि हमें भी कुछ मिले।
लेकिन महत्वाकांक्षा नहीं, सबको साथ लेकर राजनीति करने की क्षमता होनी चाहिए। इसे कहते हैं असली नेतृत्व। राहुल गांधी के सामने यही सबसे बड़ा चैलेंज रहा है। जब आप ही के करीबी आप पर विश्वास नहीं रखते तो बाकी नेता पार्टी के आप पर कैसा, कैसे विश्वास रखेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। जानिए milind deora और उनके परिवार, उनके पिताजी राजीव गांधी के जमाने से, इंदिरा गांधी के जमाने से गांधी परिवार के करीबी थे। अब उस मिलिंद, अगर वही milind deora अब अपनी महत्वाकांक्षा के लिए या अपने राजनीतिक करियर के लिए पार्टी छोड़ रहे हैं तो कांग्रेस को थोड़ा तो आत्मचिंतन करना ही पड़ेगा। सोचिएगा आप भी, और आप देखते रहिए आज की बात। नमस्कार।